फिरोजाबाद नारकी क्षेत्र अवैध संबंधों में अड़ंगा बन रहे इंटर कॉलेज के प्रवक्ता को उसकी पत्नी ने अपने आशिक के साथ मिलकर पाँच लाख रुपए सुपारी देकर मौत के घाट उतार दिया। वहीं पुलिस ने इस मामले में शिक्षक की पत्नी समेत तीन लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है, जबकि अभी भी कई आरोपी फरार है। अपनी खूबसूरती पर इतराने वाली यही वो कातिल पत्नी है जिसने बड़ी ही बेरहमी से अपने आशिक के साथ मिलकर पति को मौत के घाट उतार दिया। इज्जत नगर थाना क्षेत्र के कर्मचारी नगर निवासी अवधेश इंटर कॉलेज में प्रवक्ता थे। बताया जाता है कि अवधेश की पत्नी विनीता अपने पति से उम्र में 10 साल छोटी थी, जिस वजह से वो अपने पति को पसंद नहीं करती थी। विनीता ने अपने आशिक के साथ मिलकर अपने पति को ठिकाने लगाने की योजना बनाई और फिर पाँच लाख रुपए सुपारी देकर पति की हत्या करवा दी, जिसके बाद विनीता ने अपनी बहन, भाई, पिता, आशिक और दो अन्य लोगों के साथ मिलकर लाश को ठिकाने लगा दिया। आधी रात को इन सभी लोगों ने लाश को कार में रखा और फिरोजाबाद ले जाकर लाश को दफन कर दिया। एसएसपी रोहित सिंह सजवान ने बताया कि इंटर कॉलेज के प्रवक्ता अवधेश के माता-पिता की तहरीर पर इज्जत नगर थाने में एफआईआर दर्ज की गई है और पुलिस ने मामले की तफ्तीश शुरू की है, जिसके बाद परत दर परत खुलती गई और आखिरकार पुलिस ने कातिल पत्नी विनीता को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस अब तक तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है, जबकि अभी भी कई आरोपी पुलिस की गिरफ्त से दूर है। एसएसपी का कहना है कि जल्द ही अन्य आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
थाना इज्जत नगर में एक शिक्षक थे जो 12 तारीख से लापता हो गए थे और उनकी माता की तहरीर के आधार पर एक गुमशुदगी दर्ज थी और बाद में उनकी माता के तहरीर के आधार पर ही जो पूरा मुकदमा है उसमें हत्या का मुकदमा पंजीकृत किया गया था और पूरे प्रकरण में मृतक की जो पत्नी उनका मृतक की पत्नी, उसका भाई, उसकी बहन, ससुर और चार अन्य लोगों को इसमें नामजद किया गया था, जिसमें से अभी तक आज की तारीख में तीन लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जिसमें मृतक की पत्नी के द्वारा ये पूरा जो हत्या का कांड है उसको रचित किया गया था। साथ ही साथ इसमें हत्या करने के उपरांत जो मृतक का शव है उसको यहाँ से फिरोजाबाद गाड़ी में ले जाया गया, जहाँ पर उसकी पहचान मिटाने के लिए उसको जलाकर और दफनाने की कोशिश की गई थी और वहाँ पर फिर मजिस्ट्रेट की अनुमति के बाद उस शव का उत्खनन करके उसको बरामद किया गया और इसमें कुल मिलाकर तीन लोग अभी गिरफ्तार हो चुके हैं, बाकी पांच जो अन्य हैं उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। जो हत्या का जो प्रकरण है इसमें ये बात निकल कर आई है कि पति पत्नी का मनमुटाव था, साथ ही साथ उसकी जो संपत्ति है उसको हड़पने के लिए उसने अपने पति की हत्या कराई है और इसमें पाँच लाख रुपए जो हैं वो जो चार अन्य जो बाहरी लोग शामिल थे उनको इसमें दिए गए थे।
फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।